दोस्तो हजारों रिष्टे टूटते हैं सिर्फ एक emotional fact गुस्से की वज़े से यही गुस्सा कई बार हमें ऐसी extreme situation में डाल देता है जिससे बाहर निकलने में हमें बहुत मुश्किले जलनी पड़ती है दोस्तो आज के वीडियो का purpose गुस्से को खतम करना नहीं है लेकिन उसका perfect optimization करना है दोस्तो हम में से कहीं सारे लोग कहते हैं कि हम गुस्सा नहीं करना चाहते हैं लेकिन हमें गुस्सा आजाता है और यह बात 100% wrong है दोस्तो जिससे मैं एक example के साथ prove कर दूँगा दोस्तो imagine कीजिए वो इंसान जो आपसे लोगना powerful है और यह ऐसा इंसान जो आपसे थोड़ाइसा कम powerful है इसको आप चुटी बचाकर कोईपी काम करवा सकते हो और दोस्तो अभी यह दोनों ही लोग ऐसा काम कर रहे हैं जो करने कर आपको हर्ट बार बहुत गुस्ता आता है इस situation में हमने से कोईपी इंसान दोस्तो अपने से powerful इंसान पर गुस्ता नहीं करता है इसके प्रूव होता है दोस्तो कि हमारे सारी emotions हमारे control में है जरूरत है तो थोड़ी self-awareness की आसी छोटी छोटी प्रॉब्लेम्स को हम अपने दिमाग के अंदर ही बहुत बड़ी बना देते हैं और फिर जरूरत पड़ती है अपने सेमिनार्स और वेबिनार्स में अपने टाइम बेच करने की अगर आप चाहते हैं ऐसी डिटेल इंफामेटिव वीडियो तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरू कर